Hello dear students, welcome to JE classes Meerut. मैं दीपक शर्मा, मैं आप लोग पढ़ा रहा हूं CONTROL SYSTEM। तो बच्चों CONTROL SYSTEM में हम लोग यूनिट नंबर फर्स्ट यानी पहला चैप्टर पढ़ रहे हैं। तो बच्चों इसमें हम लोगों ने एक सिस्टम क्या होता है, यानी जैसे अगर सिस्टम कई सारे एलिमेंट का एक ऐसा कनेक्शन है जिसमें अगर बच्चों कोई हम लोग इनपुट दें तो वो हमें उसी के अनुसार आउटपुट प्रदान कराता है। इसमें हम लोग ओपन लूप CONTROL SYSTEM पढ़े थे, ठीक। CONTROL SYSTEM क्या होता है, उसके बाद open loop CONTROL SYSTEM and close loop CONTROL SYSTEM। अगर सिंपली आपने इनपुट दिया और आपको आउटपुट मिल गया तो बच्चों वहां पे कंट्रोलिंग नहीं हो, ऑटोमेटिक कोई कंट्रोलिंग नहीं होती है। अगर बच्चों हमने क्या किया, क्लोज लूप सिस्टम की बात करते हैं तो इनपुट देते हैं, उसके बाद बच्चों वहां पे क्या होता है, जो आउटपुट मिलता है उस आउटपुट को फिर से हम फीडबैक करते हैं इनपुट के साथ। बच्चों हम लोग क्या करते हैं, वहां पे कंपेयर कराते हैं। कंपेयर कराने के बाद जो कि वहां पे एरर डिटेक्टर लगा होता है, तो ये जहां पे फीडबैक सिस्टम यूज किया जाता है बच्चों, वहां पे क्लोज लूप सिस्टम की बात करते हैं। और ऑटोमेटिक CONTROL SYSTEM अगर यूज करना चाहते हैं, आजकल देखिए कई सारी गाड़ियां हैं जो व्हीकल्स हैं, उसमें बच्चों ऑटोमेटिक CONTROL SYSTEM प्रयोग किया जा रहा है। तो लास्ट लेक्चर में बच्चों हम लोग हम लोगों ने एक आयरन जो कि प्रेस होता है उसके एग्जांपल्स देखा था, किस तरह से वो क्लोज लूप, आपका क्लोज लूप सिस्टम बच्चों देखने के लिए मिल जाएगा एसी एयर कंडीशनर में, ठीक है, रेफ्रिजरेटर सिस्टम में। आप देखते होंगे जो रेफ्रिजरेटर होता है कुछ कुछ टाइम के बाद ऑटोमेटिकली उसकी सप्लाई कट हो जाती है। जब ज्यादा वो बच्चों कूल हो जाता है तो उसकी सप्लाई ऑटोमेटिकली देखते हैं कि आप लोग कुछ टाइम के लिए बंद हो जाता है, फिर अपने आप चालू हो जाता है। तो उसके मतलब ऑटोमेटिक कंट्रोल लगा, यानी कि उसमें क्लोज लूप सिस्टम लगा हुआ है, CONTROL SYSTEM। यानी बच्चों अगर वॉशिंग मशीन की बात करें तो भैया वॉशिंग मशीन में ओपन लूप सिस्टम है, भैया कपड़ा डाल दिए कितना गंदा है वो, उसमें टाइमर सिलेक्ट होता है, टाइम को बोला भाई इतने मिनट बाद सिलेक्ट कर दिया गया, उतने टाइम के बाद वो क्या करेगा, मशीन को उतने बाद बाद बंद कर देगा, यानी कि आपका कपड़ा मैल ही रह जाए चाहे कोई फर्क नहीं पड़ता है। दूसरी कंडीशन जैसे हम बोल रहे थे कि रोड पे जो स्ट्रीट लाइट होती हैं, जो ट्रैफिक लाइट होती है बच्चों कह सकते हैं not a street light, traffic light, उसमें भी बच्चों टाइमर सेट कर दिया जाता है कि कितनी भी भीड़ हो उससे फर्क नहीं पड़ता, टाइमर एक सेकंड एक मिनट के लिए चालू होगा, 60 सेकंड के लिए, तो 60 सेकंड में कितनी गाड़ियां चल गई वही है। जबकि क्लोज लूप सिस्टम में होता है कि जब तक पूरी गाड़ियां नहीं चली जाए जाए तब तक बच्चों हमारा सिग्नल ऑफ ना हो, तब तक सिग्नल चेंज ना हो, तो उसे बच्चों हम बोलेंगे क्लोज लूप सिस्टम। यानी इसमें क्या होगा कि इनपुट जो आउटपुट होगा फिर से इनपुट पे कंपेयर कराता रहेगा, वो क्लोज लूप सिस्टम था। ये सारी बातें हम लोगों ने बच्चों कर लिया था। एक छोटा सा एग्जाम्पल बात कर रहे हैं बच्चों कि रोड पर अगर आप चल रहे हैं, यानी अगर आप रोड पे चलना किस प्रकार का बच्चों एग्जाम्पल है, तो रोड पे चलना भी बच्चों हम लोग का एक क्लोज लूप सिस्टम का बच्चों एग्जाम्पल है, ठीक। व्यक्ति का रोड पे चलना, यानी लिख सकते हैं रोड पे चलना, ठीक, ऐसे लिख दीजिए सिंपल सी।
रोड पर चलना या वॉक करना ना, चलना, ठीक है भाई। हम रोड पे जा रहे हैं, हम या आप रोड पे चल रहे हैं, कौन सा सिस्टम बच्चों? यहां भी क्या देखने के लिए मिलेगा आपको? क्लोज लूप सिस्टम। क्या है बच्चों यहां पे? क्लोज्ड, यानी closed loop system, close loop system है। यानी यहां भी बच्चों बेसिकली फीडबैक का यूज किया गया है, यहां भी फीडबैक सिस्टम का प्रयोग किया गया है। यहां भी बच्चों किसका प्रयोग करेंगे हम लोग? फीडबैक का। चलिए समझते हैं हम रोड पे किस तरह से क्लोज, कैसे ऑटोमेटिक कंट्रोल हो रहा है, देखते हैं। आपको पता है क्लोज्ड लूप सिस्टम जो होता है बच्चों, वहां पे कहानी देखते हैं कि भैया एक हमको चाहिए होता है एरर डिटेक्टर। ये क्या होता है बच्चों? एरर डिटेक्टर, जिसको कंपैरेटर भी बोला जाता है, ठीक है। फिर यहां पे बच्चों हमारा क्या होता है? कंट्रोलर होता है, कंट्रोलर होता है, ठीक है। उसके बाद हमने बच्चों नेक्स्ट बताया था यहां पे, ठीक है भाई, कंट्रोलर एलिमेंट्स भी लिख सकते हैं, प्रोसेस भी लिख सकते हैं, डिफरेंट टाइप की चीज भी बच्चों यहां पे लिखा जा सकता है। हमको जो भी बच्चों यहां से आउटपुट मिलेगा, ध्यान समझिएगा, जो भी आउटपुट यहां से मिलेगा उसको फिर से हमें क्या करना है बच्चों, यहां लाके फीडबैक करना है। क्या करना है? फीडबैक करना है, ठीक है। बेसिकली हम किसकी बात कर रहे हैं, हमको यहाँ पे फीडबैक सिस्टम यूज किया गया है। अब फीडबैक बच्चों पॉजिटिव निगेटिव कुछ भी हो सकता है आपका, ठीक। यहां से दिया गया हमारा रेफरेंस, रेफरेंस इनपुट, हम लोगों ने यहां से एक रेफरेंस इनपुट इसको दे दिया है। आई बात समझ में? यहाँ पे पॉजिटिव या निगेटिव फीडबैक बच्चों यूज कर सकते हैं, बात समझ में? तो ये होता है हमारा सेकंड बच्चों, यहाँ पे लिख सकते हैं प्लांट, प्लांट बच्चों यहाँ प्रोसेसर भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, समझिए। अब बच्चों बहुत ध्यान समझना है। अब हम रोड पे चल रहे हैं तो हमने कहा रोड पे चलना भी एक क्लोज्ड लूप का एग्जाम्पल है, क्लोज्ड लूप का एग्जाम्पल है रोड पे चलना। किस तरह से रोड पे हम जब चलते हैं तो एक क्लोज लूप कैसे है, यहाँ ऑटोमेटिक कंट्रोल कैसे हो रहा है, यानी इसमें फीडबैक सिस्टम कैसे यूज हो रहा है, अब समझते हैं। देखो भाई, जो एरर डिटेक्टर है इस, ये हमारा समझिए कि आई है, क्या है बच्चों? आईज।
आईज है। ये बच्चों जो एरर डिटेक्टर है ये मान लीजिए हमारी क्या है, आईज है। कंट्रोलर हमारा क्या है बच्चों, ब्रेन है। क्या है ये? ये बच्चों हमारा जो ब्रेन है वो बच्चों किसका कार्य कर रहा है, कंट्रोलर का। बात समझ में आएगी? आईज जो है बच्चों वो एरर डिटेक्टर का काम करती है जब हम लोग रोड पे चलते हैं। ब्रेन जो होता है दिमाग, वो किसका कार्य करता है, कंट्रोलर का कार्य करता है। प्लांट का कौन कार्य करता है, प्लांट, प्लांट मतलब प्रोसेसर, कौन प्रोसेस करता है, ठीक। तो लेग्स हमारे, हमारे जो पैर होते हैं, लेग, लेग यानी पैर, और यहां पे मिलेगा बच्चों हमको क्या चीज, आउटपुट, एक्चुअल आउटपुट। कैसा बच्चों, एक्चुअल आउटपुट। फिर यहां से हम क्या करेंगे, उसको फीडबैक करेंगे और यहां पे बच्चों क्या कराया जाएगा, कंपेयर कराया जाएगा। अब ये बात समझिए, जैसे मान लो ये ए बिंदु की दूरी है, आपको बी बिंदु तक जाना है, ए बिंदु से लेकर बी बिंदु तक आपको जाना है, ठीक। और यहां की दूरी मान लो 100 मीटर है। बहुत ध्यान समझना, हमें ए बिंदु से लेकर बी बिंदु तक जाना है, इसकी दूरी कितनी है, 100 मीटर, ठीक। हम बच्चे यहां से चले, सपोज कर लो ए पॉइंट से हम लोग चले और चल के कुछ इतने पॉइंट्स पे आए, और हम लोग कितना चले, मान लीजिए कि 20 मीटर चले। कितना चले, 20 मीटर। यानी कि बच्चों ध्यान देना कि जब हम चल रहे होंगे तो हमारी आईज, आंख जो है, ध्यान देना, हमारी आंखें चल रही हैं, देख रही हैं। हम यहां से चले 20 मीटर तक, तो 20 मीटर चले तो एक्चुअल आउटपुट कितना हुआ, एक्चुअल हम कितना चले, 20 मीटर। अगर हम बात करें हमें जाना था, यानी यहां रेफरेंस इनपुट कितना था, रेफरेंस दे दिया गया 100 मीटर, हमें रेफरेंस दे दिया गया है बच्चों 100 मीटर का रेफरेंस दिया गया है, लेकिन जान बच्चों 100 मीटर हमको जाना था, 100 मीटर हमें जाना था, और 10-20 मीटर मान लीजिए चल लिए। अब 20 मीटर चल लिए तो मान लीजिए कि हमारी आईज ने देखा 20 मीटर एरर डिटेक्टर, समझना डिटेक्टर 20 मीटर, ब्रेन ने, आईज ने किसको सिग्नल दिया, ब्रेन को, जो कंट्रोलर का कार्य करता है। ब्रेन ने कहा भाई हम 20 मीटर चल चुके हैं, तो पैर हमारा क्या करेगा, जो सिग्नल्स होगा ब्रेन किसको, लेग्स को बोलेगा, ब्रेन हमारा दिमाग किसको बोलता है, पैर को, चलो भाई, तो चलता है कितना, 20 मीटर तक यहां मान लीजिए चला, कितना, एक्चुअल 20 मीटर तक चला। लेकिन बच्चों ध्यान दीजिए 20 मीटर तक चला तो इसी 20 मीटर का जो आउट फीडबैक किया यहाँ पे, तो एक्चुअल देखो, एक्चुअल जो था यहाँ पे रेफरेंस पॉइंट कितना था बच्चों, रेफरेंस पॉइंट था 100, रेफरेंस पॉइंट था 100 और चल चुका है 20 मीटर तक, चल चुका है कितना बच्चों, 20 मीटर तक, कितना बचा 80 मीटर। यानी बच्चों एरर आईज ने हमारा डिटेक्ट कर लिया, जो एरर डिटेक्टर का काम हमारा आंख कर रही थी उसने डिटेक्ट कर लिया कि भैया अभी हमको 80 मीटर आउट चलना है, अभी 80 मीटर का एरर आ रहा है, कितना बच्चों 80 मीटर, कितना 80 मीटर।
कुछ देर के बाद क्या हुआ बच्चों कि ये समझिए हमारी आईज ने डिटेक्ट कर दिया, कुछ देर के बाद ये चलना स्टार्ट हुआ, कुछ देर के बाद यहां से चलना स्टार्ट हुआ, बोला कि भाई अभी तो और दूर है, चलना स्टार्ट हुआ, मान लीजिए यहां पहुंचा, अभी भी बच्चों यहां पहुंचा, मान लीजिए ये कितना यहां पे पहुंचा, यहां मान लीजिए 50 मीटर पे, तो यहां पे बच्चों कितना चल के पहुंचा, 50 मीटर, एक्चुअल दूरी 50 मीटर चला, फिर से कंपेयर कराएगा, फिर से हमारी आंख जो कंपेयर कराएगी, फिर से एरर डिटेक्टर, यानी 100 रिफ्रेश चलना था 100, चलना था 100, चला हूं अभी तक 50, यानी कि 100 चलना था अभी 50 चला हूं, मतलब 100 में से 50 घटाओगे तभी 50 हमको एरर आ रहा है, एरर आ रहा है 50 अभी की, मतलब अभी हमें चलना है, यानी ब्रेन कहेगा भैया अभी हमको चलना ही चलना है। जब तक एरर आते रहेंगे, जब तक त्रुटि आती रहेगी, एरर आते रहेगा, जब तक एरर डिटेक्टर बताएगा, कुछ ना कुछ वैल्यू देता रहेगा, तब तक ये ब्रेन जो कंट्रोलर होगा वो प्लांट को कहेगा, मतलब पैर का कहेगा भैया और चलते रहो, और चलते रहो, अभी तो दूरी बाकी है, समझ रहे हो ना, वही कहानी है। फिर मान लो चलते चलते आप पहुंच गए 90 मीटर, कितना पहुंच गए बच्चों, 90 मीटर। अब चलते चलते पहुंच गए 90 मीटर, 90 मीटर चल गए तो देखो ये था, आपने रेफरेंस पॉइंट इसको दिया था 100 मीटर का, आप चल चुके हैं 90 मीटर, अभी भी 10 मीटर का एरर आ रहा है, अभी भी बच्चों 10 मीटर का एरर आ रहा है, यानी 10 मीटर का एरर आ रहा है, तो अभी भी ब्रेन कहेगा कि भैया पैर तुम अभी और चलो, अभी और चलो, अभी एरर आ ही रहा है। जब तक पैर को चलना है, कब तक चलना है बच्चों, पैर को तब तक चलना है जब तक बच्चों एक्चुअल वैल्यू, जो एक्चुअल वैल्यू है दिस इक्वल टू, यानी एक्चुअल जो आउटपुट है, ठीक है, एक्चुअल जो आउटपुट है बच्चों किसका, किसके बराबर ना हो जाए, जो हमारा, ध्यान दीजिएगा, जो हमारा रेफरेंस पॉइंट है उसके बराबर ना हो जाए। तो ये बच्चों बहुत, यानी डिजायर्ड जो बच्चों हमारा वैल्यू है, डिजायर्ड वैल्यू के बराबर ना हो जाए। जो एक्चुअल वैल्यू है बच्चों यहाँ पे डिजायर्ड, हमें डिजायर्ड कितना है 100, ये हमारा डिजायर्ड है, क्या है बच्चों, डिजायर्ड। तो जब तक डिजायर्ड वैल्यू तक बच्चों हमारा न चल जाए, ठीक, डिजायर्ड वैल्यू, डिजायर्ड वैल्यू तक बच्चों न चल जाए। तो मान लीजिए बच्चों कि चलते चलते ये 100 मीटर पहुंच गया, 100 मीटर, तो जब बच्चों 100 मीटर चलते चलते पहुंच गया और इस यहां देखो रेफरेंस था 100 और यहां मीटर चल भी इसका पैर 100 मीटर तक चल चुका है। जब हम चल रहे तो हम लोग का पैर 100 मीटर तक चल चुका है और रेफरेंस भी मिला था 100 मीटर का। यानी आईज ने कहा जब बच्चों डिटेक्ट, इसने डिटेक्ट कर लिया, अब मान लो कि ये आईज कैसे देख रही थी, मान लो कि कुछ लिखा हुआ था, कुछ पट्टी लगी हुई थी, वहां पे लिखा हुआ था 10 मीटर, 20 मीटर, 30 मीटर, देख रही थी, चल मान लो सपोज कर लो वहां पे दिखा होगा, ठीक।
तो बच्चों 100 मीटर जब दोनों बराबर हो गया, जितना रेफरेंस इनपुट था उतना हमारा एक्चुअल आउटपुट आ गया, इतना मतलब कि डिजायर्ड वैल्यू हमारी एक्चुअल वैल्यू के बराबर हो गई, इसका मतलब एरर जीरो। जब एरर जीरो हो गया तो ब्रेन कहेगा भैया अब हमको काम नहीं करवाना है पैर से, तो ये जीरो, तो ब्रेन भी शांत, भैया का अब नहीं पैर को, अब तुमको नहीं चलना है, अब पैर हमारा नहीं चलेगा। यानी कि ये कहलाता है बच्चों एक क्लोज लूप, यानी रोड पे चलना भी बच्चों हमारा क्या कहलाता है, एक क्लोज लूप का एग्जाम्पल है। तो इस तरह से बच्चों आप लोग बना सकते हैं। मान लीजिए एग्जाम्पल में आ गया क्लोज लूप को समझाइए तथा उदाहरण सहित समझाइए कि एक व्यक्ति रोड पे चलता है तो किस तरह से बच्चों फंक्शन कार्य करता है, तो उसका ब्लॉक डायग्राम बनाइए। तो बच्चों आप इसको दिखा सकते हैं कि अगर कोई एक व्यक्ति है जब बच्चों जो कि किसी रोड पे चल रहा है, तो रोड पे बच्चों चलता रहेगा तो एरर डिटेक्टर का काम कौन करेगा यहाँ पे, तो जो उसकी आईज है वो एरर डिटेक्टर का काम करेंगी, जो ब्रेन है उसका कंट्रोलर का काम करेगी, जबकि जो प्लांट है बच्चों, जो पैर है उसके लेग्स हैं, वो बच्चों हमारे किसके कार्य करेंगे, वो उसके बेसिकली कह सकते हैं कि बच्चों बेसिकली प्लांट की तरह कार्य करेंगे, यानी प्रोसेसर की तरह कार्य करेंगे, जो कि ब्रेन जो भी कमांड देगा वही प्रोसेसर करता है। जैसे माइक्रो प्रोसेसर में आप देखते हो ना भैया, इसको प्लांट या प्रोसेसर दोनों बोल सकते हो। तो ये सारी चीजें आप लोग बच्चों एग्जाम में बना सकते हैं। ये एक क्लोज लूप का बच्चों एग्जाम्पल है। तो इस तरह से बच्चों हम लोग देख सकते हैं कि एक्चुअल जो डायरेक्शन है, एक्चुअल जो हमारा डिजायर्ड बच्चों दिख रहा है, एक्चुअल जो मिल जाता है वो बराबर डिजायर्ड के बराबर हो जाए तो उसको बोलते हैं बच्चों क्लोज लूप सिस्टम। चलिए बच्चों नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे। तो एक डिफरेंट टाइप के बच्चों एग्जांपल से अगर आते हैं तो आप इसको बना के लिख दीजिएगा विथ डायग्राम इसके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बच्चों हम लोग देखेंगे तुलना, यानी बच्चों अगर हम कंपैरिजन की बात करते हैं, ओपन लूप तथा ओपन लूप CONTROL SYSTEM तथा ओपन लूप CONTROL SYSTEM तथा closed loop control system, close loop CONTROL SYSTEM में अंतर, में अंतर। ये बच्चों ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपके लिए आ सकता है सेमेस्टर एग्जाम में। तो आप लोग एग्जाम में जब भी डिफरेंस लिखा करें किस तरह से लिखेंगे, एक साइड बच्चों लिखिएगा ओपन लूप CONTROL SYSTEM, एक साइड लिखेंगे आप लोग open loop control system, open loop control system. उसके बाद ध्यान दीजिएगा बच्चों यहां पे एक लाइनिंग अपनी कॉपी में खींचिएगा और इधर लिखेंगे हम लोग क्लोज्ड लूप CONTROL SYSTEM, इधर लिखेंगे बच्चों हम लोग क्लोज्ड लूप CONTROL SYSTEM। आई बात समझ में? यानी एक साइड लिखेंगे बच्चों हम लोग ओपन लूप CONTROL SYSTEM, दूसरे साइड लिखेंगे क्लोज्ड लूप CONTROL SYSTEM। चलिए first point, open loop, open loop system, बस लिख रहा हूं CONTROL SYSTEM नहीं। ओपन लूप सिस्टम में फीडबैक की आवश्यकता नहीं होती, फीडबैक की आवश्यकता नहीं होती, आवश्यकता नहीं होती। ठीक है बच्चों, यहां लिखिएगा पहला पॉइंट, क्लोज्ड लूप सिस्टम में ठीक फीडबैक की आवश्यकता पड़ती है, फीडबैक की आवश्यकता, फीडबैक की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है बच्चों, यानी क्लोज लूप सिस्टम में फीडबैक की आवश्यकता पड़ती है, जबकि ओपन लूप सिस्टम में फीडबैक की आवश्यकता नहीं पड़ती। दूसरी बात, अब बार बार ये नहीं लिखेंगे, इसमें लिखेंगे, इसमें, इसमें का मतलब क्या होता है, इसमें का मतलब ओपन लूप CONTROL SYSTEM जो ऊपर आप लिख चुके हैं। इसमें एरर डिटेक्टर का प्रयोग नहीं किया जाता, प्रयोग नहीं किया जाता। यानी ओपन लूप सिस्टम में बच्चों एरर डिटेक्टर, जिसको कंपैरेटर भी बोलते हैं, प्रयोग नहीं करेंगे। ठीक, यहां पे बच्चों सेकंड पॉइंट लिखिएगा, इसमें एरर डिटेक्टर, एरर डिटेक्टर का प्रयोग, प्रयोग किया जाता है। ठीक है बच्चों, इसमें क्या लिखेंगे, इसमें एरर डिटेक्टर का प्रयोग किया जाता है। थर्ड पॉइंट बच्चों लिखिएगा। ठीक है, अगर थर्ड पॉइंट की बात करते हैं तो जो हमारा बच्चों ओपन लूप सिस्टम होता है उसका बैंडविड्थ कम होता है, इसका बैंडविड्थ, ठीक है, बैंडविड्थ शॉर्ट में इसको बी डब्ल्यू लिखा जाता है, कम होता है। जबकि क्लोज लूप सिस्टम में बच्चों क्या लिखेंगे, इसका बैंडविड्थ, बैंड की मतलब चौड़ाई, ठीक है बच्चों, बैंडविड्थ ज्यादा होता है। क्लोज लूप सिस्टम जो होता है बच्चों, इसका बैंडविड्थ ज्यादा होता है, ठीक। फोर्थ नंबर लिखिएगा, कम से कम बच्चों जब भी अंतर आए तो पांच छह डिफरेंस तो आपको लिखने ही लिखने होते हैं, ठीक है, तभी जाके आपको अच्छे मार्क्स मिलते हैं। जितना बढ़िया से आप लिखते हैं डिफरेंसेस, उसके बाद जितने पॉइंट्स लिखते हैं उसके अनुसार ही बच्चों आप लोगों को क्या मिलता है, नंबर आपको मिलते हैं, ठीक। यानी बच्चों रिलायबल बच्चों ज्यादा कौन सा होगा, ठीक, ये क्या होता है, यह कम एक्यूरेट होता है। यह मतलब ओपन लूप, ऐसे एक जगह ये भी लिख लीजिए, ओपन लूप सिस्टम, ठीक, कम। देखिए बच्चों जो भी हमारे डिसएडवांटेज हैं एडवांटेज हैं, यानी इनके साथ में आपको ये भी तैयारी हो जाती है, जब आपको लिखने के लिए आ जाएगा तो यही सब पॉइंट है, ये आपको नंबर बढ़ा देंगी, तो इसीलिए इनको आप लोग याद करके लिख देंगे तो समझ सकते हैं, ठीक। ओपन लूप सिस्टम कम एक्यूरेट होता है, एक्यूरेट होता है, ठीक, यहां लिखेंगे, जबकि क्लोज लूप सिस्टम ज्यादा एक्यूरेट होता है, एक्यूरेट होता है, ठीक, ज्यादा एक्यूरेट होता है। फिफ्थ नंबर बच्चों लिखिएगा, ठीक है। स्टेबिलिटी की अगर बच्चों बात करते हैं तो ओपन लूप सिस्टम जो होता है बच्चों, इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होती है। ध्यान दीजिएगा, स्टेबिलिटी की अगर हम लोग बात करें, दोनों की स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा होती है, तो आप लोग कई बार देखते होंगे कि जो स्टेबल, तो हमारा बहुत कम जो जो क्लोज लूप सिस्टम होते हैं ज्यादा स्टेबल नहीं माने जाते, ठीक। तो ये सारी चीजें बच्चों आप लोग लिख सकते हैं, ज्यादा इकोनॉमिकल कौन सा है, कॉस्टलियर कौन सा है, ठीक, ये भी लिख सकते हैं। ओपन लूप सिस्टम सस्ता होता है, इकोनॉमिकल होता है, सस्ता होता है, ये भी एक अंतर है। Closed loop, closed loop system महंगा मतलब कॉस्टली होता है, महंगा क्यों भैया, इसमें एरर डिटेक्टर लगेगा, इसमें एरर डिटेक्टर के साथ साथ बच्चों क्या लग रहा है, साथ ही साथ बच्चों देख सकते हैं कि इसमें फीडबैक का सिस्टम यूज कर रहे हैं, तो ये थोड़ा सा कॉस्टली पड़ जाता है। नेक्स्ट पॉइंट नंबर सिक्स लिखिएगा बच्चों जल्दी से, ठीक। ज्यादा रिलायबल विश्वसनीय कौन होता है, ठीक, ज्यादा भरोसेमंद कौन सा होता है, ठीक, तो लिख सकते हैं जो ओपन लूप सिस्टम होता है यह कम भरोसेमंद होता है, यह कम भरोसेमंद होता है। इसमें लिखेंगे यह ज्यादा भरोसेमंद होता है, मंद सिस्टम है। मतलब बच्चों ये ज्यादा विश्वसनीय है, ठीक, जबकि ये बच्चों क्या होता है, कम विश्वसनीय होता है, इसमें भरोसा नहीं कर सकते हो आप लोग, ठीक। ओपन लूप सिस्टम, जबकि क्लोज लूप सिस्टम बच्चों हमारा क्या होता है, इसमें भरोसा कर सकते हैं। तो ज्यादा भरोसेमंद कौन सा होता है बच्चों, जिसमें भरोसा किया जा सकता है, वो बच्चों हमारा होता है ओपन लूप सिस्टम, जिसमें हम लोग ज्यादा भरोसा कर सकते हैं। आई बात समझ में बच्चों? मेंटेनेंस की बच्चों बात करते हैं तो हमारा मेंटेनेंस देखिए कम जरूरत पड़ती है ओपन। चलिए ऊपर वाला हम लाइन बच्चों रफ करते हैं, दो लाइन लिख लिए होंगे आप लोग, कम से कम सात आठ अंतर बच्चों एग्जाम में लिखिएगा, क्योंकि ये पांच नंबर के क्वेश्चन आते हैं, ठीक। तो कम से कम पांच छह अंतर तो आप लोग लिख लिख सकते हैं एग्जाम पे, ठीक। यहां लिखिएगा नेक्स्ट, इसमें बच्चों कम मेंटेनेंस की आवश्यकता पड़ेगी ना, कम मेंटेनेंस, ये चीजें बहुत ध्यान समझना है, किसमें मेंटेनेंस कम है और किसमें मेंटेनेंस बच्चों में ज्यादा रखना है, तो ये चीजें बहुत ही ध्यान से समझना है आप लोग को, एक एक पॉइंट। तो लिखेंगे लेस मेंटेनेंस रिक्वायर्ड, हिंदी में भी लिख सकते हैं मेंटेनेंस की कम आवश्यकता पड़ती है, यहां लिख सकते हैं मोर मेंटेनेंस, मोर मेंटेनेंस रिक्वायर्ड। यहां पे बच्चों कम मेंटेनेंस की हमें जरूरत पड़ती है, जबकि बच्चों वहां पे हमें ज्यादा मेंटेनेंस की आवश्यकता पड़ती है। तो मेंटेनेंस का मतलब समझ अनुरक्षण करने की, ठीक। तो यहां पे कम मेंटेनेंस की आवश्यकता पड़ रही है, जबकि यहां पे ज्यादा मेंटेनेंस की आवश्यकता हमें पड़ती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बाय एप्लीकेशन, इसका प्रयोग, ठीक है, ओपन लूप सिस्टम में, ओपन लूप सिस्टम में बच्चों क्या क्या प्रयोग किए जाते हैं, जैसे टी मेकर, जैसे एग्जांपल हम यहां लिख सकते हैं अंतर में भी, टी मेकर हो गया हमारा, या कॉफी मेकर, ठीक है भाई, टी मेकर या फिर बच्चों कॉफी मेकर हो गया, ठीक, वॉशिंग मशीन हो गई।
वॉशिंग मशीन हो गई, ठीक है भाई, टी मेकर हो गया, वॉशिंग मशीन हो गई, बहुत सारे बच्चों हमारे पास ऐसे एग्जांपल्स हैं, ठीक है। तो जहां पे बच्चों बेसिकली हम लोग क्या कर सकते हैं कि भैया वहां पे ऑटोमेटिक यानी ओपन लूप CONTROL SYSTEM का प्रयोग किया गया है, ठीक। ओपन लूप सिस्टम में जैसे बच्चों इलेक्ट्रिक हैंड ड्रायर होता है, वहां पे भी बच्चों हमारा यूज किया जा सकता है, ठीक। जैसे हमने बोला था ना स्ट्रीट जो क्या बोलते हैं traffic light, traffic light, hand dryer, hand dryer etcetera, ये सभी बच्चों किसके एग्जाम्पल्स हैं, ये बच्चों हमारे ओपन लूप के हैं। जबकि क्लोज लूप में आप एग्जाम्पल कौन कौन से लिखेंगे, एग्जाम्पल बच्चों इसमें लिखेंगे जैसे बच्चों आप लोग का एसी हो गया, एयर, इसके एग्जाम कंडीशनर, कंडीशनर या कंडीशनिंग लिख दीजिए, एयर कंडीशनिंग, ठीक है बच्चों, रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर, ठीक है, रेफ्रिजरेटर। उसके बाद बच्चों क्या आयरन हमारा हो गया, जैसे एग्जांपल में आयरन हो गया, रोड पे चलना, ठीक, व्यक्ति का वे ऑन द रोड या फिर व्यक्ति का रोड पर चलना एटसेट्रा। बहुत सारे बच्चों इसके एग्जाम्पल्स हैं जो देख सकते हैं। एयर एसी में हो गया, रेफ्रिजरेटर में हो गया, प्रेस जो आजकल के मॉडर्न टाइम के प्रेस आ रहे हैं उसमें हो गया। तो ये बच्चों डिफरेंट टाइप के हमारे अंतर होते हैं। तो हमको लग रहा है पांच सात अंतर आप लोग को मैंने लिखवा दिया। ये सारे बच्चों अंतर आप देख सकते हैं और आप लोग को बच्चों लिखना हुआ है, ठीक। उसके बाद बच्चों वोल्टेज हमारा जो होता है, हमने बताया था बच्चों स्टेबलाइजर, ठीक, voltage stabiliser, servo voltage stabiliser में भी इसका यूज किया जाता है, जो servo voltage stabiliser, voltage stabiliser में भी बच्चों इसका यूज किया जाता है। तो डिफरेंट टाइप के बच्चों इसके एग्जांपल्स हैं, आप सारा कुछ लिख दीजिएगा। तो ये बच्चों आ गया हमारा डिफरेंस। ये बच्चों पांच नंबर में आएगा, तो एक आध दो पॉइंट और बुकों से देख लीजिएगा, कम से कम पांच सात पॉइंट आठ पॉइंट आप लोग इसमें लिखना हुआ है, ठीक है। चलिए हम लोग बच्चों देखेंगे डिफरेंट टाइप के सिस्टम्स को। उससे पहले छोटा सा एक ब्लॉक डायग्राम बनाएंगे, ऑटोमेटिक CONTROL SYSTEM का ब्लॉक डायग्राम, ठीक। कई बार आपसे पूछ दिया जाता है ऑटोमेटिक CONTROL SYSTEM क्या होता है, उसका ब्लॉक डायग्राम बनाइए, तो आपको वहां पे बच्चों बना देना रहेगा, ठीक। जो क्लोज लूप सिस्टम बनाते हैं बच्चों वही हमारा बनता है। तो लिखेंगे automatic CONTROL SYSTEM, automatic, automatic CONTROL SYSTEM. जैसे मैंने एग्जांपल बच्चों आप लोग को बताया था प्रेस वाला, जैसे एसी वाला, जैसे बच्चों डिफरेंट टाइप के हमने एग्जांपल्स बताए थे, वो सभी बच्चों आप इसमें बना सकते हैं, वो सभी बच्चों दिखा सकते हैं। रोड पे चलना भी एक ऑटोमेटिक CONTROL SYSTEM है, ऑटोमेटिक आप कंट्रोल कर रही है, हमारी जो आंखें ऑटोमेटिक कंट्रोल कर रही है, हमें फीडबैक दे रही है बार बार। तो जहां भी फीडबैक सिस्टम यूज कर रहा है, क्लोज लूप सिस्टम किया जा रहा है, वो ऑटोमेटिक सिस्टम है। तो बच्चों इसका ब्लॉक डायग्राम आप लोग बना लीजिए, वैसे बनवा चुका हूं मैं, पहले ही बता चुका हूं, लेकिन फिर भी आप लोग अलग से भी इस टॉपिक को नोट करके बना लीजिए ब्लॉक डायग्राम। इसका कई बार आ जाता है भैया ब्लॉक डायग्राम बना के समझाइए, तो किसी भी चीज पे एक एग्जांपल ले सकते हैं, बना सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले बच्चों दिखाना होता है कि भैया हमारा क्या है, एक यहां पर रेफरेंस पॉइंट हम लेंगे, रेफरेंस पॉइंट, रेफरेंस, ठीक है, जो हमारा एक रेफरेंस इनपुट हुआ करेगा। यहां पे बच्चों दिया जाएगा किसके लिए, हमारा दिया जाएगा एरर डिटेक्टर को। किसको देंगे बच्चों हम लोग यहाँ पे, एरर डिटेक्टर को। और एरर डिटेक्टर वो बच्चों कुछ भी हो सकता है, जैसे हमने कहा रोड पे हम चल रहे हैं तो हमारी आंख जो होती है वो एरर डिटेक्टर का काम करती है, ठीक। हम प्रेस के जो, जो पढ़ते थे तो उसमें एक स्विच लगती थी, थर्मल स्विच, वो बच्चों एरर डिटेक्टर काम करती थी। तो अलग अलग जगह बच्चों अलग अलग हमारे इक्विपमेंट्स जो होते हैं इसका कार्य करते हैं। उसके बाद बच्चों हम लोग का क्या लगा होता है यहाँ पे, कंट्रोलर होता है। बेसिकली ये क्या होता है बच्चों, हमारा कंट्रोलर होता है, कंट्रोलर होता है। इसके बाद बच्चों हमारा क्या होता है, प्लांट या प्रोसेसर बोल सकते हैं इसको। नेक्स्ट बच्चों इसका ब्लॉक डायग्राम जब बना रहे हैं आप तो क्या होता है यहाँ पे बेसिकली ये होता है प्लांट, प्लांट। उसके बाद बच्चों हमारा यहां से मिलता है एक्चुअल आउटपुट, एक्चुअल आउटपुट मिलेगा यहां से, एक्चुअल आउटपुट। आउटपुट को हम लोग क्या करेंगे बच्चों यहाँ पे फीडबैक कर देंगे यहाँ पे बेसिकली। तो यहाँ पे हम लोग दिखा देंगे ये हमारा फीडबैक सिस्टम है, फीडबैक सिस्टम है हमारा ये, ठीक, जो कि आउटपुट को मान को यहाँ पे फीडबैक कर दिया। तो ये बेसिकली बच्चों आप लोग डायग्राम बना सकते हैं, बहुत सिंपल, ठीक है। तो इस तरह से एक्चुएटिंग सिग्नल बच्चों कहां से जाता है, यहां लिख सकते हैं error of, error of actuating signal, actuating signal, actuating signal, बात समझ में? तो जो हमारा एक्चुएटिंग सिग्नल होता है वो यहां से बच्चों जाता है हमारा एक्चुएटिंग सिग्नल, ठीक। ये कंट्रोलर होता है जो कि बच्चों कंट्रोल करेगा, ये प्रोसेसर होता है जो कंट्रोलर जो कहेगा वो काम करेगा। तो ये बच्चों बेसिकली एक हमारा ब्लॉक डायग्राम है सिंपल सा, जो कि क्लोज लूप का जो ब्लॉक डायग्राम होता है वही बच्चों ऑटोमेटिक कंट्रोल हम दिखा सकते हैं। तो इस तरह से बच्चों हमारा समझ सकते हैं आप लोग। तो पूरा जो बच्चों हमारा देखिएगा कंट्रोलर होता है उसमें हमारा एरर डिटेक्टर भी आ जाते हैं। तो इस तरह से बच्चों हमारा क्या हो जाता है, तो ये कंडीशंस आप लोग दिखा सकते हैं कि फॉरवर्ड ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं, कंट्रोल्ड आउटपुट क्या होता है। तो सारा कुछ बच्चों आपको एक जनरल ब्लॉक डायग्राम देख के बनाना होता है। और बात इसमें बच्चों लिखना क्या होगा, तो इसमें डिफरेंट चीजें लिखनी होती है कि बच्चों अगर हमारा जो एक्चुएटिंग आउटपुट जब तक बच्चों एक हमारा डिजायर्ड जो कि बच्चों यहाँ रेफरेंस इनपुट दिया जाता है उसके बराबर नहीं हो जाता तब तक एरर डिटेक्टर का मान जीरो नहीं होगा। जब तक बच्चों एरर डिटेक्टर का मान जीरो नहीं होगा तब तक बच्चों जो भी हमारा फंक्शन है, जब तक बच्चों हमारा क्या होगा एरर डिटेक्टर में फंक्शन नहीं होगा तब तक ये बच्चों एक्चुअल सिग्नल यानी कि जो भी हमारा काम है फंक्शन वो प्रोसेस आगे बढ़ता रहेगा। जैसे ही दोनों का मान जीरो हो जाता है वो फंक्शन वहीं पे स्टॉप हो जाता है, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया आपको। तो ये बच्चों आ जाता है। चलिएगा नेक्स्ट टॉपिक बच्चों हम लोग देखेंगे, देखेंगे टाइप ऑफ सिस्टम के बारे में। ये सारी चीजें बच्चों बहुत अच्छे से लिखना है, यानी क्लासिफिकेशन ऑफ सिस्टम। सिस्टम क्या होता है मैं बता चुका हूं, Classification of system, classification of system, ठीक है बच्चों। क्लासिफिकेशन ऑफ सिस्टम आप देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ सिस्टम क्या होता है। देखिए सिस्टम का मतलब मैंने बता रखा है, कई सारे एलिमेंट्स का एक कनेक्शन होता है जिसमें आउटपुट देते हैं, प्रोसेसर के बाद हमें सॉरी जिसमें हम इनपुट देते हैं, प्रोसेसिंग के बाद वो हमें आउटपुट प्राप्त होता है। तो हमारा कोई भी एक सिस्टम हो सकता है, ठीक। सिस्टम एक ऐसी डिवाइस है जिसमें इनपुट देंगे तो हमें आउटपुट देगी, सिंपल सी बात है। अब यहाँ पे CONTROL SYSTEM में अगर बात करते हैं कौन कौन से होते हैं, तो पहला बच्चों हमारा होता है linear and non linear system. पहला अगर बच्चों बात करेंगे यहाँ पे linear and non linear system, पहला बच्चों होता है हमारा linear and non linear system, जो कि बच्चों हम लोग आगे पढ़ेंगे। दूसरा होता है टाइम वेरिएंट, सेकंड बच्चों हम लोग देखेंगे time variant and non time variant, ठीक है, इन लिख सकते हैं, इन इनवेरिएंट, ठीक है, इनवेरिएंट लिख सकते हैं बच्चों आप लोग यहाँ पे, या फिर इन टाइम इनवेरिएंट ऐसे लिख सकते हैं आप लोग, टाइम इनवेरिएंट सिस्टम। तो एक हो गया बच्चों आपका linear and non linear system. दूसरा हमारा होता है बच्चों time variant and time invariant system, ठीक है बच्चों। स्टैटिक एंड डायनामिक सिस्टम होता है एक बच्चों, Static and dynamic system होता है। नेक्स्ट अगर बच्चों हम लोग यहाँ बात करें, एक बच्चों हम लोग इसमें पढ़ेंगे stable unstable system, stable and unstable system. तो बच्चों ये सारे टॉपिक्स बच्चों नेक्स्ट क्लास में हम लोग देख लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जो भी टॉपिक्स बच्चों पढ़ाए हैं उसको प्रॉपर से नोट करिए और उसको अच्छे से स्टडी करिए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।